हाय दोस्तों, आज हम आपके लिए नई वीडियो लेके आए हैं और आपके, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। तो ये है हीरो होंडा की सी डी डीलक्स 2005 का मॉडल है और देख सकते हो आगे से इस तरीके का आता था पहले में। तो इसमें क्या दिक्कत हुई है कि ये जो मैग्नेट है तो ये एक एक साइड से कॉयल पे लग रहा था, तो मैंने सोचा कि इस साइड से आवाज़ कर रहा था कर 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 के, तो इसका भी आवाज़ होगा। तो हमने दूसरा मैग्नेट लगाया तो भी ऐसा आवाज़ आ रहा था। तो फिर हमने सोचा कि अंदर टाइमिंग चेन में कोई गड़बड़ी हो गई होगी। तो दोस्तों हमको प्रॉब्लम मिल ही गया था कि टाइमिंग चेन में भी दिक्कत है। तो इसमें क्या होता था कि ये जो टिशनर रहता है कि उसके ऊपर एक रबर रहता है, देख सकते हो आप कि रबर इसमें है ही नहीं। तो डायरेक्ट ये प्लेट को टच कर रहा था, तो इसके लिए भी आवाज़ थी। और एक दिक्कत और भी है कि इसका जो ये oil pump का चक्कर होता है ये लॉक हो चुका है। तो अभी मैं वो साइड जाके, अभी ये घूम रहा है लेकिन इस तरफ नहीं घूमता है। देख सकते हो कि ये वन वे साइड जैसा हो गया है कि अब देख सकते हो कि ऊपर की साइड में घुमा रहा हूँ तो आसानी से घूम रहा है, लेकिन इस तरफ घुमा रहा हूँ तो नहीं घूम रहा है। ये देखो अटक गया। और दोस्तों ये टाइमिंग चेन के कारण नहीं अटका है, वो oil pump लॉक ही हो गया है। तो अभी मैं किक लगाऊंगा तो आप देखेंगे कि ये oil pump का चक्कर घूमेगा नहीं। तो अभी मैं वो साइड से कैमरा का सेटिंग करके किक लगाता हूँ। अभी आप देख सकते हो कि मैंने प्लग खोल के ले लिया है और मैं किक लगाऊंगा तो oil pump का चक्कर घूमता नहीं, देख सकते हो आप, सिर्फ हिलता है और टाइमिंग चेन ऐसे ही घूम रहा है। तो हमको क्लच कवर खोल के भी चेक करना पड़ेगा कि क्या दिक्कत है। और ये गाड़ी ऑयल भी उठा रही है। ये मैंने इस साइड का पोर्शन खोला तो भी एक ऑयल का बूंद भी नहीं निकला है। तो कभी आपको साथ ऐसी भी प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों, मैं यही दिखाना चाहता था। और oil pump काम नहीं करेगा तो आपका हेड और पिस्टन क्रैंक सब चीज़ मार जाएगा। तो दोस्तों अभी हम इसको पूछेंगे ग्राहक को कि पूरा इंजन का काम करवाने का है या आपको oil pump ही ठीक करवाने का है। और टाइमिंग चेन दोस्तों डालना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत नीचे चला गया है। और दोस्तों मैं आपको साथ साथ में ये भी दिखा देता हूँ कि टाइमिंग चेन को कैसे चेक करते हैं। तो ये वाला हमारा प्लेट रहता है टिशनर का। तो इसमें क्या होता है कि ये ऊपर तक इधर गैप बना है तो ऊपर तक लग जाएगा तो आपका टाइमिंग चेन ख़राब है और बहुत आवाज़ कर रहा है।
और इधर बीच में रहेगा या नीचे रहेगा तो अच्छी कंडीशन में है। और दबा इतना प्रेस करने के बाद ऊपर लग गया है तो भी आप देख सकते हो कि ये टाइमिंग चेन कितना लूज है। तो ये टाइमिंग चेन बहुत ख़राब है। और इसका भी आप पंप का भी मैं सिखा देता हूँ इस किस तरीके से चेक करने का है। तो इसमें जो होल है उसमें ऑयल भरा होना चाहिए दोस्तों, ऑयल नहीं है तो ये वर्क नहीं करेगा। तो आप पहले ऑयल डाल दो, इसको खोला है तो, और ऊपर से ऐसे प्रेस करो, इस तरीके से आसानी से प्रेस हो जाता है पूरा। तो ये बुरी कंडीशन में है। और इधर आके प्रेशर बनाता है तो अच्छी कंडीशन में है। तो इसका हालत ख़राब हो चुका है, देख सकते हो आप। इस तरीके से प्रेस नहीं होना चाहिए और धीरे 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 दबाओ तो प्रेस होगा, तो वो कंप्लीट है। और इस तरीके से बहुत हल्का नहीं प्ले फ्री होना चाहिए। आप पहले ऑयल डाल के ही इसको चेक किया जाता है, ऑयल के बिना ऐसे ही आप नहीं चेक कर सकते क्योंकि ऑयल के बिना ये प्रेशर नहीं बनाएगा। तो दोस्तों ये कभी-कभी प्रेशर बना लेता है, लेकिन हम इसके साथ इसको भी चेंज करेंगे। तो अभी मैं इसको पूछ के इसका काम स्टार्ट करूँगा। पूरा इंजन खोलना पड़ेगा तो इसका वीडियो मैं शायद बनाऊँगा कुछ कुछ। तो अभी टाइम होने के कारण क्या है कि वीडियो नहीं बना पाते हैं पूरा इंजन का। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर करें। और मैंने इसी के पहले भी फैशन प्रो का इंजन बनाया था, स्प्लेंडर का भी इंजन बनाया था, तो मैं दोनों की लिंक इसमें डाल दूँगा वीडियो में। तो thank you, धन्यवाद।